ये देखिए गाइस, आज तक आपने इससे पहले टमाटर की स्टफ रेसिपी या स्टफ सब्जी नहीं ऐसे खाई होगी जैसे आज हम बनाने जा रहे हैं, जो कि बहुत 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 ज़्यादा टेम्पटिंग और बहुत ज़्यादा यम्मी लगेगी। तो आप इस तरह से बना करके देखिएगा। तो चलिए हम बनाते हैं, देखते हैं अपनी ये रेसिपी। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya Mishra में। गाइस ये देखिए, हम इन नॉर्मल छोटे दो टमाटर से करीब करीब तीन से चार लोगों के लिए सब्जी बना करके तैयार करेंगे, यानी टमाटर स्टफ टमाटर रोल या या स्टफ टमाटर रिंग्स। तो ये देखिए, इस तरह से हमने रिंग्स कट कर लिए हैं। आप देख सकते हैं एक टमाटर से तीन रिंग रिंग्स तैयार हुए हैं। अब इनके क्या करेंगे, इस तरह से हम कट कर देंगे और ये जो है साइड फेंकेंगे नहीं, इसको रख लेंगे, आगे हमें यूज़ आएगा। और ये देखिए, इस तरह से हम रिंग्स को खाली कर लेंगे, यानी सिर्फ और सिर्फ गोल रिंग्स बनानी है। तो ये देखिए, देखते रहिएगा आगे, पूरी रेसिपी बहुत टेस्टी और बहुत यम्मी बनती है। घर में कोई भी मेहमान आ जाए, कोई भी किसी भी तरह का, फटाक से ये सब्जी बना करके आप रख दीजिए तो विश्वास नहीं करेगा कि इस तरह की ये रिंग्स बन करके तैयार करी हैं आप लोगों ने। तो चलिए, वो रिंग्स निकल कर तैयार हैं, आलू भी मैश कर चुके हैं। तो अब हम इसमें ले लेते हैं चार स्पून बेसन, इसको बैटर बना लेते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका बैटर बनाएंगे जिससे कि ये लंग्स फ्री बैटर बने। तो आप देख सकते हैं इस तरह से इसको हम फेंट लेंगे अच्छे से, तो ये बहुत ज़्यादा अच्छे से स्मूथली बन जाएगा। तो ये देखिए, इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, अच्छे से पकौड़ी जैसे बनाते हैं उससे पतली ही है, बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं है। उसमें हम नमक डाल देंगे और काफ़ी अच्छे रोल्स बन करके तैयार होंगे ये। तो ये देखिए, जो बचा था पल्प वो भी इसमें डाल देंगे और एक टमाटर को लेंगे और उसमें बारीक चॉप कर लेंगे। आप ग्राइंड करके डालना चाहें तो आप ग्राइंड भी करके ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, तो Tomato Rings ग्रेवी वाली सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। हमने इसका इसका नाम रखा हुआ है ग्रेवी वाले Tomato Rings. तो आप लोग बताइएगा कि आप लोगों को कौन सा नाम अच्छा लगेगा। तो ये देखिए, धनिया पाउडर डाल देंगे और हम डालेंगे इसमें ये मसाला, वही मसाला है जो हमने पिछली वीडियो में कचौड़ी का मसाला बनाना बताया था आप लोगों को। अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो हम इसका आई बटन में दे देंगे इसका लिंक, तो आप लोग देख लीजिएगा। नमक डाल दिया टेस्ट के हिसाब से। अब इसको हम क्या करेंगे, देखिए मिक्स कर लेंगे और इसमें अभी और भी इंग्रेडिएंट डालने हैं, वो हम बाद में ऐड करेंगे। तो ये देख सकते हैं, इसमें डाल दिया है हमने थोड़ा सा काला नमक। काला नमक टेस्ट बहुत अच्छे से दे, बहुत अच्छा टेस्ट देता है, इस वजह से हमने काला नमक इसमें ऐड किया हुआ है। और अब इसमें हम डाल देंगे लाल मिर्ची पाउडर, लेकिन मिर्ची पाउडर बिल्कुल थोड़ा सा ही डालेंगे। अगर आपके पास ये सारे मसाले नहीं हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आप डाल दें चाट मसाला, उससे भी बहुत टेस्टी स्वाद आएगा। तो इस तरह से देखिए हमने फिल कर दिया है अपनी टमाटर की रिंग्स को, ये देख सकते हैं। इसी तरह से ये दूसरी भी देख लीजिए, जो चारों तरफ से अच्छा दोनों तरफ से होल है अच्छा सा, तो उसको भी हम इस तरह से भरते जाएंगे, अच्छे से प्रेस करते जाएंगे। और देखिए ये पीछे नहीं है तो इसमें पीछे भी हम ऐसे प्रेस कर देंगे। तो देख सकते हैं आप। तो इसी तरह से हम सारी की सारी रिंग्स तैयार कर लेंगे, जो कि बहुत टेस्ट लगेंगे। तो रिंग देख सकते हैं आप कितना अच्छे से, कितनी यम्मी बन गई हैं। और जो बैटर बच गया था उसको भी हम रखेंगे क्योंकि हमें आगे इस्तेमाल करना है। तो आप देख सकते हैं पंद्रह मिनट हो चुका था इस घोल को भी। तो हम हमने बहुत ज़्यादा घोल नहीं बनाया, बस इतना बनाया कि हमारी सारी रिंग्स इससे कवर हो जाएं। ये देखिए हमने बैटर में लपेटते हुए इसको हम फ्राई कर लेंगे और एक मिनट हो चुका है तो इसको हम इस तरह से फ्लिप कर देंगे, पलट देंगे आसानी से हल्के हाथों से। देखिए हमने ये बेसन का बैटर इसलिए लगाया जिससे कि जो हमने आलू इसमें ऐड करे हुए हैं, टमाटर और आलू आपस में ये छूटे नहीं, इस वजह से हमने इस तरह से बैटर लगाया है। आप चाहें तो आप इसमें आटे का भी बैटर बना करके लगा सकती हैं, मगर बेसन का ज़्यादा टेस्टी लगता है, इस वजह से हमने ऐसे बनाया। तो उसको हल्के हाथों से फ्लिप करते रहेंगे, पलट पलट कर बढ़िया से क्रिस्पी सेक लेंगे। देख सकते हैं इस तरह से। तो इसी तरह से सारे अच्छे से अच्छे सेक लेंगे। आप देख सकते हैं ये देखिए कितने अच्छे से दोनों तरफ क्रिस्पी हो गया है। तो ये देखिए इस तरह से सारे हमने उलटते पलटते सेक लिए हैं। तो आप देख सकते हैं कितने क्रिस्पी और कितने यम्मी हैं। तो ये देखिए उसको आप ऐसे ही चाय के साथ, ऐसे ही आप नाश्ते में, पकौड़ी के नाश्ते में, पकौड़ी की तरह नाश्ते में खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। तो देखिए दो से तीन स्पून हमने ऑयल डाल दिया है और आधा स्पून जीरा डाल दिया है, टमाटर डाल दिया जो हमने टमाटर और अदरक कट करके रखा था। अब इसमें डाल दिया है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और अब डाल देंगे इसमें हम कस्तूरी मेथी। इसको मिक्स करते हुए हम भून लेंगे अच्छे से और इसमें हम डाल देंगे नमक टेस्ट के अनुसार, क्योंकि इससे क्या होगा, ये नमक जो होगा तो वो हमारे टमाटर को अच्छे से पकाने में हेल्प करेगा और ये अच्छे से टमाटर गल जाएंगे। तो देख सकते हैं अब ये जो बचा हुआ आलू की स्टफिंग रखी थी वो भी इसमें डाल देंगे। एक बात और गाइस, अगर आप चाहते हैं तो आप फ्राई कर कर भी आलू को, जैसे समोसे के आलू हम फ्राई करते हैं उस तरह से भी फ्राई करके आप डाल सकते हैं। तो देखिए हमने इसमें डाल दिया डेढ़ कटोरी पानी। अब इसको हम कुक कर लेंगे अच्छे से। देखिए बॉयल आने लगा है अपना, तो इसको दो मिनट के लिए ढककर कुक कर लेंगे। दो मिनट तक कह सकते हैं, या फिर आप जितना ग्रेवी इसकी थिक चाहिए हमें उतना थिक हमें इसे कर लेना है, बॉयल पका लेना है और इसको बीच बीच में ऐसे स्टर करते जाना है। तो देखिए कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है, उसकी वजह से कलर देख सकते हैं बिल्कुल होटल के स्टाइल में आया है। कोई भी गेस्ट आए, कोई भी आए, आप इस तरह से सब्जी बना करके आप रख सकते हैं, बहुत टेस्टी और बहुत यम्मी। आप देखिए ग्रेवी बन चुकी है, हमने बंद कर दी है अपनी फ्लेम को और अपनी पकौड़ियों को इसमें डाल दिया है टमाटर के रिंग्स को। तो इसको हम थोड़ा सा एक बार पलट देंगे और पाँच मिनट के लिए हम छोड़ देंगे ऐसे ही।
जिससे कि जो हमारी ये पकौड़ियाँ हैं, ये ग्रेवी को सोक कर लें। तो ये देखिए, अब इसे सर्व कर देंगे। देखिए कितना यम्मी और कितनी टेस्टी लग रही हैं। बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी लग रही हैं। इस तरह से आप सर्व करें अपनी पूरी फैमिली को तो वो देखकर आश्चर्य में रह जाएँगे कि टमाटर से इतनी टेस्टी और यम्मी सब्जी बनकर तैयार है। तो देखिए कितना सॉफ्ट है। अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड।